हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ ये vegetable pulao की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत झटपट से बन जाता है, बहुत टेस्टी है। स्वाद इसका पूछिए मत कितना ज़्यादा टेस्टी है। और ख़ास तौर पे ये रेसिपी ना मैंने घर में जो नॉर्मल चावल है उसी से बनाया। इसके लिए मैंने कोई भी स्पेशल Rice ख़रीदने की आप लोगों को ज़रूरत नहीं है, ना कोई बासमती। तो चलिए हम इसे बनाने चलते हैं। सबसे पहले हम प्रेशर कुकर चढ़ा देंगे और उसमें दो बड़े चम्मच देसी घी डाल देंगे। इस रेसिपी की खास बात यह है कि मैंने ये बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट से बनाया। तो आप सभी का welcome है मेरे चैनल में foodlifeprocess में। अब हम इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा जैसे ही थोड़ा सा हमारा पक जाएगा हम इसमें एक तेज पत्ता डाल देंगे। तेज पत्ता के साथ साथ हम Dalcheeni का एक टुकड़ा डाल देंगे और चार पांच लौंग, दो तीन काली मिर्च डाल देंगे। उसके बाद एक हरी मिर्ची उसको दो टुकड़ों में तोड़ के हम डालेंगे। हरी मिर्ची डालने के बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज पहले से ही काट के रखा था, एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके चार पांच लहसुन की कलियां छील के वो साबुत मैंने डाल दी है। उसके बाद हम इसे भून लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इतना मिक्स करना है, इतना भूनना है हमें कि प्याज का ना सारा का सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाना चाहिए। उसके बाद हम इसमें अपने सारे के सारे हाँ सब्जियां डाल देंगे। मैंने आलू डाला है सबसे पहले, हाँ वो दो मीडियम साइज़ का आलू है वो मैंने डाल के आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। नया आलू है, थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है, इसलिए पहले आलू डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट मिक्स करेंगे, उसके बाद बाकी की सब्जियां डालेंगे। बाकी इसकी सब्जी में मैंने गाजर डाला है, दो गाजर डाले हैं, हाँ एक कटोरी मटर डाला है। मटर ध्यान से मैंने मेरे से गिर गया था। अक्सर कुकिंग करते वक्त हमसे ये थोड़ी बहुत गलतियां होती रहती है। अब इसके बाद हम इसमें एक कटोरी गोभी डाल देंगे। सारी सब्जियों को डालने के बाद ना उसे अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेना है हमें पाँच से छः मिनट के लिए। सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसे लगातार चलाते हुए मिक्स करने के बाद हम इसमें ना हाँ अपने कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर मैंने एक लिया है और पहले सारी सब्जियों को ना हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें बाकी के सूखे मसाले डालेंगे। तो चलिए सब्जियां हमने दो मिनट मिक्स करते हुए भून लिया है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालते हैं। सबसे पहले एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, हाँ डेढ़ चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया पाउडर डालने के बाद हम इसमें नमक भी डाल देंगे। अभी नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने इसमें दो चम्मच नमक डाला है। नमक के डालने के बाद सारे मसालों को ना सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हम भून लेंगे।
मसालों को ना सब्ज़ी से, सब्ज़ी के साथ भूनने में लगभग से आपको पाँच से दस मिनट लग जाएगा। हाँ और इस, अगर नीचे इस तरीके से लगने लगे तो आप कलछी से इस तरीके से चलाते हुए भून लीजिएगा। इस समय आप गैस का फ्लेम ना एकदम स्लो रखिएगा। मैंने एक गड़बड़ हो गई है मुझसे, रिकॉर्ड करने में मैंने चावल हाँ रिकॉर्ड करते टाइम भूल गई थी, डालते टाइम। हाँ तो मैंने इसमें एक कटोरी नॉर्मल चावल का इस्तेमाल किया है, वो मैंने इसमें वॉश करके, चावल वॉश करके वो डाल दिया है और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है अपनी सब्जियों के साथ। जैसे जैसे ही हमारे चावल भी अच्छे से मिक्स हो जाएँगे सब्जियों के साथ, मसालों के साथ, तो हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी हम इसमें डेढ़ ग्लास के करीब ऐड करेंगे क्योंकि मैंने एक बड़ा कटोरी चावल ऐड किया है। तो उसे अच्छे से डालने के बाद ना, पानी डालने के बाद फिर से एक बार चला लेते हैं। अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला मैं घर का पिसा हुआ गरम मसाला डाल रही हूँ, इसलिए आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। अगर आप मार्केट का गरम मसाला यूज़ करते हैं तो इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल दीजिएगा। और गरम मसाला डालने के बाद उसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अब एक लास्ट ट्रिप हाँ जो कि आपके vegetable pulao को बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाएगी, वो ये है कि लास्ट में एक चम्मच या आधी छोटी चम्मच अगर आप घी खाना पसंद करते हैं तो वो आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। उससे आपके पुलाव का ना टेस्ट एकदम अलग लेवल पे चला जाएगा, बहुत अच्छा बन जाएगा आपका पुलाव। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर इसे एक सीटी आने तक पकने देंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन हम अपने आप नहीं खोलेंगे जब तक प्रेशर रिलीज़ नहीं हो जाता। प्रेशर रिलीज़ हो गया था, अब मैं ढक्कन हटाकर आपको दिखा रही हूँ, चेक करवा रही हूँ कि हमारा पुलाव बिल्कुल बनके रेडी है। देख सकते हैं पुलाव एकदम बनके रेडी है। तो आप इसे रायता के साथ, अचार के साथ, पापड़ के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। नहीं मन होता है तो सिंपल एक चटनी के साथ भी खा सकते हैं। और ये वन पॉट मील है तो इसमें ज़्यादा आपको कोई मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है कि बर्तन बाद में और ज़्यादा हो जाएँगे। तो बैचलर्स के लिए तो बहुत बेस्ट है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है ना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक ज़रूर किए कीजिए ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले तो आपके लिए और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाने के लिए। तो do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Bye bye. मैं जा रही हूँ इसे इंजॉय करने। You soon.
See you soon.